तो चलिए आज हम बात करते हैं एंटीबायोटिक दवा के बारे में। एंटीबायोटिक दवा आपका टैबलेट भी आता है और injection भी आता है। तो मैं आज बात करूंगा injection के बारे में, वो भी Monocef 250 mg के बारे में। Monocef 250 mg, 500 mg भी आता है और 1 ग्राम भी आता है। Monocef आपका brand name हो गया, इसका जो कॉम्बिनेशन हुआ वो सेफ्ट्रियाजोन हुआ। अब सेफ्ट्रियाजोन का मार्केट में बहुत सारा injection उपलब्ध है, लेकिन फेमस जो है injection वो Monocef और zone है। लगभग जो डॉक्टर नहीं भी हैं वो भी जानते हैं zone injection क्या है और monocef injection क्या है, नाम से वाकिफ़ हैं। तो हम आज बात करेंगे विशेष तौर पर Monocef के बारे में, Monocef 250 mg के बारे में। तो Monocef injection क्या है और ये एंटीबायोटिक क्या काम करती है। Monocef 250 mg injection एक एंटीबायोटिक injection है जिसका उपयोग आपके शरीर में बैक्टीरिया से होने वाले संक्रमण के इलाज के लिए किया जाता है। आप जानते हैं हम लोग संक्रमण क्या है, जो भी हमारे शरीर में प्रॉब्लम होता है वो संक्रमण से ही होता है। मान लीजिए किसी को बुखार है तो बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण बुखार होता है। तो बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण जब बुखार होता है तो कीटाणु हो जाता है और कीटाणु को मारने के लिए आपको एंटीबायोटिक injection या टैबलेट को इस्तेमाल किया जाता है। मान लीजिए जख्म हो गया है तो जख्म भी बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण, मतलब जितने प्रकार के समस्या होता है तो बैक्टीरियल इन्फेक्शन यानी कि कीटाणु के कारण ही होता है। तो कीटाणु को समाप्त कीजिएगा तभी आपका बीमारी सॉल्व होगा। मान लीजिए किसी को खुजली हो गया, उसमें जख्म टाइप के हो गया, मवाद आ रहा है, तो जब तक आप उसे सुखाएंगे नहीं, और सुखाने के लिए आपको एंटीबायोटिक दवा का इस्तेमाल करना पड़ेगा, चाहे वो injection के रूप में हो या टैबलेट के रूप में हो, आपको देना पड़ेगा। सिर में जख्म हो गया या कहीं फोड़ा फुंसी हो गया, उसको पकने के बाद हम लोग मवाद निकाल देते हैं, लेकिन उसको में एंटीबायोटिक आपको चलाना पड़ेगा। तो सभी जगह लगभग इस एंटीबायोटिक का इस्तेमाल है। आप मान के चलिए कि कीटाणु को मारने के लिए आपको एंटीबायोटिक यूज करना है। बहुत तरह के एंटीबायोटिक injection आता है। अब बात करते हैं कि इसे कहाँ देना चाहिए, तो इसे नस में और मांस में दोनों जगह देना चाहिए। मांस में आपका ज़्यादा दर्द करेगा और नस में दर्द नहीं करता है, चूँकि इसीलिए डॉक्टर नस में देने का ज़्यादा सलाह देते हैं। यदि मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है, मेरा चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और साथ में बेल घंटी ज़रूर दबाएं और मुझे इजाज़त दें। नमस्कार।